नमस्कार, मैं author अमित आप सबका फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। हमारी प्लेलिस्ट english Jaldi Bolna Seekhen के तहत इस वीडियो में अल्फ़ाबेट बी से शुरू होने वाले वर्ड्स के मीनिंग, सेंटेंसेस और एग्जाम्पल्स हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का पहला वर्ड है बेल। बेल का मतलब है स्वतंत्र करना या संकट से बचाना। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उस पर किसी अपराध का आरोप है और अदालत उसे पचास हज़ार रुपये के एवज़ में कुछ समय के लिए स्वतंत्र कर देती है। english में इस सेंटेंस को बोलेंगे, accused of the offence as he is the court released him on a bail of rupees fifty thousand. दूसरा वर्ड है बैलेंस। बैलेंस का मतलब संतुलन। जब हम जीवन में सकारात्मक रहना सीख जाते हैं तो जीवन की, हमारे जीवन की ज़्यादातर चीज़ें संतुलन में बैठ जाती हैं। english में इसे बोलेंगे, when you learn to stay positive in life most of the things fall into balance. तीसरा वर्ड है बैन। बैन मतलब प्रतिबंध या प्रतिबंध लगाना। मान लीजिए एक नई फिल्म है जिसे देखकर फिल्म रिव्यू बोर्ड के अधिकारी कहते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा विवादास्पद सीन या डायलॉग हैं और हम इसे रिलीज़ करने की अनुमति नहीं देंगे, तो यानी उस पर बैन लग गया रिलीज़ से पहले ही। english में इसे बोलेंगे, the censor board has imposed a ban on his upcoming movie. चौथा वर्ड है बैंटर। बैंटर यानी हंसी मजाक करना। मान, मान लीजिए आपके कुछ दोस्त आपसे कई सालों के बाद मिल रहे हैं और आप लोग आपस में एंजॉय करते हुए गपशप लड़ा रहे हैं, हंसी मजाक कर रहे हैं। इसे बोलेंगे, my friends and I enjoyed our banter a lot as we were meeting after a gap of five years. पांचवा वर्ड है बार्गेन। बार्गेन यानी भावतोल करना या सस्ता सौदा। जब आप बाज़ार में जाते हैं तो कोई वस्तु आपको अच्छी लगती है पर आपको लगता है कि दुकानदार उस वस्तु का दाम महंगा लगा रहा है, तो आप भावतोल करके उसे सस्ता, सस्ते में खरीद लेते हैं। english में इसे बोलेंगे, she finally bought the antique piece for rupees two thousand after a heavy bargain with the seller. छठा वर्ड है बिकम। बिकम यानी बन जाना। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसे स्वास्थ्य की समस्या थी जो कि कई सालों के बाद जाकर बिल्कुल ठीक हो जाती है और वह व्यक्ति भगवान का धन्यवाद करते हुए भगवान में विश्वास करना शुरू कर देता है। इसे बोलेंगे, he became an ardent believer of God upon getting healed from his illness. सातवां वर्ड है बिलीव। बिलीव यानी विश्वास करना।
चाहे जीवन की हमारे जीवन, हमारी लाइफ की सिचुएशन पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, यह बहुत मायने रखता है कि हम खुद में विश्वास यानी आत्मविश्वास कभी ना छोड़ें। english में इसे बोलेंगे whether whether your life situation is positive or negative what matters is that you believe in yourself. आठवां वर्ड है बिलोंग। बिलोंग का मतलब संबंधित होना। जो लोग देशभक्त हैं या खुद को देशभक्त मानते हैं और देशभक्त वाले कार्य करते हैं, वो ज़रूर इस बात को समझेंगे कि वे हमेशा भारतीय हैं और वे हमेशा भारत से संबंधित रहेंगे, चाहे वो दुनिया में कहीं भी रह रहे हों। english में इसे बोलेंगे I am an Indian and I will always belong to India no matter where I go. अगला वर्ड है, नौवां वर्ड है बेनिफिट। बेनिफिट का मतलब फ़ायदा। मान लीजिए एक टीचर अपने स्टूडेंट्स को कह रही है कि आप ये वीडियो देखें माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पर, इसे देखकर आपको बहुत फ़ायदा होगा। english में इसे बोलेंगे you all will benefit a lot by watching this video on M S Excel. दसवां और आखिरी वर्ड है बिनाइन। बिनाइन यानी अच्छा और सौम्य। मान लीजिए एक इंटरव्यूअर है, उसने एक व्यक्ति को हायर किया उसके सौम्य व्यवहार, अच्छे व्यवहार और सौम्य मुस्कान के लिए। english में इसे बोलेंगे I hired him for this job just for his benign smile.